Hello my dear CLAT aspirant, स्वागत है आप सभी का हमारे Law Prep Tutorial YouTube channel पर। मैं हूं आपके बीच आपका जीके मेंटोर सचिन पाटिल। उम्मीद कर रहा हूं आप सभी लोग ठीक हैं और आप लोगों की प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही है। आज हम डिस्कशन करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जैसा कि आप लोगों को मेरे पीछे स्क्रीन पर दिख रहा होगा। Khelo India Youth Games के बारे में आज हम लोग क्लास में डिस्कशन करने जा रहे हैं करंट अफेयर्स की आज की हमारी इस सीरीज में। देख लेते हैं इंपॉर्टेंट इस इवेंट में क्या रहा और क्यों ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे काफ़ी सारे एग्जाम्स में हमसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आज हम डिस्कशन कर लेते हैं Khelo India Youth Games. देखिए, सबसे पहला तो सवाल ये बनता है कि Khelo India Youth Games का कॉन्सेप्ट क्यों लाया गया। इसका कारण ये है, 2018 में भारत सरकार की इस मुहिम की शुरुआत की गई, इसे स्टार्ट किया गया ताकि देश के कोने-कोने से जाबाज प्लेयरों को भारत में इस बड़े प्लेटफॉर्म पर लेकर के आया जा सके, ताकि इंटरनेशनल जितने भी हमारे स्पोर्ट्स इवेंट्स होते हैं, गेम्स होते हैं, चाहे वो वर्ल्ड एथलेटिक्स इवेंट्स क्यों ना हो, चाहे ओलंपिक क्यों ना हो, चाहे विंटर ओलंपिक क्यों ना हो, चाहे वो एशियन गेम्स हो, चाहे वो कॉमनवेल्थ गेम ही क्यों ना हो, तो ऐसे बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म पर बड़े इंटरनेशनल गेम्स में हमारे प्लेयर काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पे परफॉर्मेंस कर सके। ये चीज़ को लेकर के इस Khelo India Youth Games को भारत के अंदर स्टार्ट किया गया और जिसका fifth edition अभी हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया। तो ये, ये इवेंट क्या है, इससे पूछे जाने वाले अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं, इन्हें हम आज की क्लास के अंदर हम एक-एक करके सारे पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो Khelo India Youth Games क्या है? तो Khelo India Youth Games जो है 2023 में इस इवेंट की शुरुआत की गई। थोड़ा सा इसको मैं अरेंज कर देता हूं ताकि आपको किसी भी तरीके की दिक्कत ना जाए। तो Khelo India Youth Games जो है 2023, वैसे तो 2022 में ये इवेंट होना चाहिए था, लेकिन इसे एक्सटेंड किया गया कोविड की वजह से और इसे 2023 में ऑर्गेनाइज किया गया Madhya Pradesh के अंदर। Madhya Pradesh के जो सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान और Madhya Pradesh गवर्नमेंट के स्पोर्ट्स मिनिस्टर यशोधरा राजे के द्वारा इस स्पोर्ट्स को, इस इवेंट को स्टार्ट किया गया। देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपको दो मैस्कॉट देखने को मिलेंगे, तो इन्हें आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बता रहे हैं कि इस बार Khelo India Youth Games का मैस्कॉट क्या रहा है।
तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, ये जो एडिशन था ये fifth edition था, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, जिसको Madhya Pradesh के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया है, है ना। पिक्चर देख करके आपको समझ में आ रहा होगा कि मैस्कॉट क्या रहा होगा इस बार के Khelo India Youth Games के अंदर। तो Khelo India Youth Games के बारे में हम काफी चर्चाएं कर रहे हैं। तेरह दिन का ये स्पोर्ट्स इवेंट्स था जिसको ऑर्गेनाइज किया गया। सत्ताईस गेम्स इस Khelo India Youth Games के अंदर खेले गए, एट सिटीज के अंदर इसको खेला गया और लगभग लगभग 6000 से भी ज्यादा athletes ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया है कि ये एडिशन कौन से नंबर का था, तो fifth नंबर का इस एडिशन को ऑर्गेनाइज किया गया Madhya Pradesh के अंदर। और Madhya Pradesh में भी इसकी शुरुआत कौन से सिटी से की गई है, तो Madhya Pradesh की कैपिटल भोपाल से इसकी शुरुआत की गई है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं इसकी मेडल टैली को लेकर के कि कौन-कौन इसके अंदर टॉप पे रहा है। देख सकते हैं आप, इस बार की प्रेजेंटिंग जो ट्रॉफी रही है वो Maharashtra के पास में रही है, यह आप लोगों को ध्यान में रखना है, क्योंकि इस मेडल टैली के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि Maharashtra ने इस Khelo India Youth Games के अंदर टॉप किया है। तो सवाल यहीं पर बनेगा कि which state top rank in the Khelo India Youth Games, तो आंसर is Maharashtra. Maharashtra के पास टोटल मेडल 161 मेडल, जिसमें से 56 मेडल्स यहाँ पे गोल्ड मेडल जीते हैं। सेकंड नंबर पे कौन रहा इस Khelo India Youth Games के अंदर, तो हरियाणा यहाँ पे आपको सेकंड पोजीशन पर देखने को मिलेगा। और होस्ट स्टेट जिसने इस इवेंट को होस्ट किया है वो थर्ड पोजीशन पे, यानी Madhya Pradesh आपको थर्ड पोजीशन पर। हरियाणा ने 128 टोटल मेडल्स, जिसमें से 41 यहाँ पे गोल्ड्स हैं। उसके बाद में मेजबान स्टेट की बात करें यानी होस्ट स्टेट की बात करें तो Madhya Pradesh के पास 39 गोल्ड यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा <clears throat> सबसे लास्ट पोजीशन पे जो कि इसके अंदर हमें देखने को मिला है तो वो है त्रिपुरा। त्रिपुरा ने यहाँ पे एक सिंगल मेडल, ब्रॉन्ज मेडल जीत करके यहाँ पे लास्ट रैंक यानी 31 रैंक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा इसके फर्स्ट एडिशन की यदि हम बात करें कि Khelo India Youth Games की शुरुआत कहाँ से हुई है, तो 2018 में इसकी शुरुआत की गई थी और पहला इवेंट जो होस्ट किया था वो दिल्ली के अंदर कराया गया था, जिसमें जिसमें हरियाणा ने टॉप किया था। सेकंड नंबर पे Maharashtra एंड थर्ड नंबर पे आपको दिल्ली देखने को मिलेगा। इसके अलावा सेकंड इवेंट की यदि हम बात करें तो 2019 पुणे Maharashtra के अंदर इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें Maharashtra ने टॉप किया था, सेकंड नंबर पे हरियाणा एंड थर्ड नंबर पे दिल्ली हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें थर्ड एडिशन 2020 में इसे कराया गया था असम गुवाहाटी के अंदर।
जिसमें Maharashtra ने इसके अंदर टॉप किया था। सेकंड नंबर पे आपको देखने को मिलेगा हरियाणा एंड थर्ड नंबर पे यहाँ पे दिल्ली देखने को आपको मिलेगा। इसके बाद हम बात करें फोर्थ एडिशन। देखिए क्वेश्चंस में ऐसा पूछा जाएगा कि भाई फर्स्ट जो एडिशन था इसे कब ऑर्गेनाइज किया गया और कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया। अभी रिसेंटली वाला जो हुआ है वो कहां पे हुआ है, तो Madhya Pradesh fifth edition. लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि भाई कि इसका फोर्थ एडिशन कहां पे हुआ, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। 2021 में इस एडिशन को ऑर्गेनाइज किया गया और इसे पंचकुला हरियाणा के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। और इसमें हरियाणा ने टॉप किया था, सेकंड नंबर पर Maharashtra एंड थर्ड नंबर पे कर्नाटका आपको देखने को मिलेगा। और रिसेंटली 2022 का जो इवेंट था 2023 में कराया गया Madhya Pradesh के अंदर, तो ये हम लोगों ने अभी हाल ही में देखा। इसके बाद हम बात करें इसका विंटर एडिशन भी होता है। देखिए Khelo India Youth Games के भी दो पार्ट हैं, है ना, एक आपको अभी रिसेंटली देखने को मिला है और इसका विंटर वाला पार्ट भी आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको आइस वाले जितने भी गेम्स हैं जो कि आइस में खेले जाते हैं या स्नो में खेले जाते हैं, तो ये सारे गेम्स भी आपको देखने को मिलेंगे। जैसे एग्जाम्पल स्कीइंग आपको देखने को मिलेगा, इसके बाद में स्नो बैंडी आपको देखने को मिलेगा, स्नो हॉकी आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे कई सारे विंटर इवेंट्स जो हैं स्पोर्ट्स के वो ऑर्गेनाइज किए जाते हैं Khelo India youth games winter edition. तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसकी शुरुआत जो थी वो 2020 में की गई थी। First edition Leh Ladakh and Gulmarg Kashmir में इसका पहला इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया। लेकिन अभी रिसेंटली जो एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया वो था थर्ड एडिशन, जो कि 2023 में हुआ है और ये गुलमर्ग कश्मीर के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है, थर्ड एडिशन। और अभी रिसेंटली इसकी क्लोजिंग सेरेमनी हुई है और फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे आपको जम्मू कश्मीर देखने को मिलेगा। जम्मू कश्मीर ने इसमें अच्छा परफॉर्म किया है। सेकंड नंबर पे Maharashtra रहा और थर्ड नंबर पे यहाँ पे हिमाचल प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि भाई कि Khelo India Youth Games का सेकंड एडिशन विंटर सेशन का कहाँ पे हुआ, तो 2021 में इसका सेकंड एडिशन लेह और गुलमर्ग में खेला गया था, ठीक है। तो काफी सारी इंफॉर्मेशन आपको इस Khelo India Youth Games के अंदर देखने को मिली है। तो आज के लिए हमारे इस सेशंस में इतना ही। उम्मीद करता हूं आज का टॉपिक आपको काफी अच्छे तरीके से एंड शॉर्ट में सारी चीजें समझ में आ गई हैं। तो आज के लिए हमारे टॉपिक के अंदर इतना ही। Thank you everyone and have a nice day to all.